हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का सभी आप सभी का स्वागत है मेरा YouTube channel all G K G S Hindi official में। तो चलिए शुरू करते हैं आज का पहला क्लास। आज हम लोग पढ़ेंगे लूसेंट का ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन जो फिजिक्स से संबंधित है। चलिए क्वेश्चन नंबर एक, कार्य का मात्रक है, कार्य का मात्रक है जूल, ऑप्शन ए। प्रकाश वर्ष किसकी इकाई है? दूरी के। निम्नलिखित में से कौन सी मात्रा जड़त्व का माप है? जड़त्व का माप क्या है? तो द्रव्यमान, ऑप्शन सी। एक प्रकाश वर्ष बराबर कितना होता है? जो क्वेश्चन दो में था, तो होता है नाइन पॉइंट चार छः गुणे दस के पावर पंद्रह, दस के पावर पंद्रह मीटर में। क्वेश्चन नंबर तीन, निम्नलिखित में से कौन सी मात्रा जड़त्व का माप है? तो इसमें हो गया द्रव्यमान, ऑप्शन सी। क्वेश्चन नंबर चार, चार में है सूची को मिलान कीजिए। सूची एक में है ऊंचे वेग, ऊंचे वेग का मात्रा क्या होता है? मैक, ऑप्शन ए। तरंगदैर्ध्य कहेगा तो एंगस्ट्रॉम, दाब का पास्कल, ऊर्जा के जूल। तो इसमें आपको आंसर हो जाएगा एक दो तीन चार, तो ऑप्शन सी। क्वेश्चन नंबर पाँच, इसमें भी मिलान कीजिए, भौतिक राशि और उसकी इकाई। दूरी हो जाएगा प्रकाश वर्ष, पदार्थ की मात्रा का मोल, विद्युत आवेश के कूलम, ऊर्जा के वाट घंटा। एक के तीन, एक के तीन, बी के एक, सी के दो और डी के चार, ऑप्शन ए। क्वेश्चन नंबर पाँच, सूची वन सूची टू से मिलान कीजिए, भौतिक राशि और उनकी इकाई। त्वरण का होता है metre per second square, option A के चार। बल का होता है न्यूटन, तीन। कार्यकृति कार्य का होता है जूल, आवेग का होता है न्यूटन सेकेंड। एक के चार, बी के तीन, सी के एक और डी के दो, ऑप्शन डॉग। सात नंबर, निम्नलिखित में से समय का मात्रक नहीं है। समय का मात्रक नहीं है प्रकाश वर्ष, क्योंकि ये दूरी का मात्रक है, ऑप्शन सी। आठ, पार्सेक इकाई है दूरी के, ऑप्शन ए। नौ नंबर, निम्नलिखित में से कौन सा एक सुमेलित नहीं है? डेसिबल हो गया ध्वनि की प्रबलता या तीव्रता की इकाई, ये तो सही है। अश्व शक्ति होता है शक्ति की इकाई। समुद्री मील होता है नौसंचालन में दूरी की इकाई, ये भी सही है। सेल्सियस उष्मा की इकाई नहीं होती है, तो यही हो जाएगा ऑप्शन डॉग। दस नंबर, ल्यूमेन किसका मात्रक है? ल्यूमेन होता है ज्योति फ्लक्स का, और ज्योति तीव्रता का होता है कंडेला। ल्यूमेन ज्योति फ्लक्स, ज्योति तीव्रता के कंडेला। ग्यारह नंबर, ग्यारह नंबर, क्यूरी किसकी इकाई का नाम है? रेडियो एक्टिव धर्मिता का, ऑप्शन ए। दाब का मात्रक है बारह नंबर, दाब का मात्रक है पास्कल, ऑप्शन ए। कैंडेला मात्रक है ज्योति तीव्रता का, ऑप्शन डॉग। चौदह, निम्नलिखित जूल निम्नलिखित की इकाई है। जूल निम्नलिखित की इकाई है तो ऊर्जा का, कार्य और ऊर्जा का दोनों का होता है जूल, ऑप्शन ए। पंद्रह नंबर, मात्रकों की अंतर्राष्ट्रीय पद्धति कब लागू की गई? उन्नीस सौ इकहत्तर, ऑप्शन बी। खाद्य खाद्य ऊर्जा को हम किस इकाई में माप सकते हैं? कैलोरी में, ऑप्शन ए। विद्युत मात्रा की इकाई है एम्पियर, ऑप्शन ए। अठारह, एस आई पद्धति में लेंस की शक्ति की इकाई क्या है? Dioptre, option B. उन्नीस नंबर, डेसिबल किसे नापने के लिए प्रयोग में लाया जाता है? वातावरण में ध्वनि, ऑप्शन सी। बीस, एम्पियर क्या नापने की इकाई है? करेंट यानी कि धारा, ऑप्शन बी। इक्कीस, यंग मध्यस्थता गुणांक का एस आई मात्रक है newton per metre square, option C. बाईस नंबर, निम्नलिखित युग्मों में से किन भौतिक राशियों के समान विमीय सूत्र नहीं है? किसका विमीय सूत्र समान नहीं है? कार्य ऊर्जा का तो समान है, बल और दाब का समान नहीं है। आवेग और संवेग का भी समान होता है, भार और बल का भी समान होता है, कार्य और ऊर्जा का भी समान होता है, लेकिन बल और दाब का समान विमीय सूत्र नहीं होता है, ऑप्शन ए। तेईस, एक खगोलीय इकाई संबंधित है। एक खगोलीय इकाई संबंधित है सूर्य एवं पृथ्वी के बीच की दूरी से, ऑप्शन ए। चौबीस नंबर, निम्नलिखित में से कौन वेक्टर मात्रा है यानी कि सदिश राशि है? बल सदिश राशि है, बाकी सब अदिश है। पच्चीस नंबर, निम्नलिखित में से कौन एक सदिश राशि नहीं है? कौन सदिश राशि नहीं है? द्रव्यमान, ऑप्शन डॉग। अदिश राशि है छब्बीस नंबर, अदिश राशि हो जाएगा ऊर्जा, ऑप्शन ए। सत्ताईस, निम्नलिखित में से कौन सी एक सदिश राशि है? संवेग, ऑप्शन ए। अट्ठाईस, अट्ठाईस नंबर, निम्नलिखित में कौन सी राशि तो सदिश नहीं है? सदिश नहीं है तो आयतन, ऑप्शन डॉग। निम्नलिखित में सदिश राशि है उनतीस में वेग, ऑप्शन ए। तीस नंबर, निम्नलिखित में से कौन सा एक व्युत्पन्न परिणाम नहीं है? तो इसमें हो जाएगा आपका व्युत्पन्न नहीं है तो द्रव्यमान, ये सब व्युत्पन्न से बनता है तीनों।
इकतीस, त्वरण ज्ञात करने का सही सूत्र कौन सा है? तो ए बराबर we minus you बराबर टी, ऑप्शन ए। बत्तीस, पदार्थ के संवेग और वेग के अनुपात में से कौन सी भौतिक राशि प्राप्त की जाती है? तो इसमें होगा द्रव्यमान, ऑप्शन सी। बीमा एम एल टी के पावर माइनस टू किसका अनुरूप है? बल का, ऑप्शन ए। चौंतीस नंबर, एक लड़की झूले पर बैठी स्थिति में झूला झूल रही है, उस लड़की के खड़े हो जाने पर दोलन का आवर्तकाल कम हो जाएगा, ऑप्शन ए। यही क्वेश्चन आता है कि एक लड़की बैठी है और दूसरा भी लड़की आके बैठ जाती है तो उसमें अपवर्तित रहता है, लेकिन लड़की झूला झूल रही है बैठकर और खड़ा हो जाएगी तो उसका दोलन काल कम हो जाएगा, ऑप्शन ए। चौंतीस के। पैंतीस नंबर, घूर्णन करती एक गोल मेज पर अचानक एक लड़का आकर बैठ जाता है तो मेज के कोणीय वेग पर क्या प्रभाव पड़ेगा? कम हो जाएगा, ऑप्शन ए। छत्तीस नंबर, यदि किसी चलती हुई वस्तु के वेग को दो गुना कर दिया जाए तो उसका तो उसका या उसकी गतिज ऊर्जा चार गुनी हो जाती है, ऑप्शन सी। सैंतीस, किसी पिंड के द्रव्यमान तथा भार में अंतर होता है क्योंकि द्रव्यमान स्थिर रहता है जबकि भार परिवर्तनीय होता है, ऑप्शन बी। अड़तीस नंबर, किसी भी स्थिर या गतिशील वस्तु की स्थिति और दिशा में तब तक कोई परिवर्तन नहीं होता है जब तक उस पर कोई बाह्य बल सक्रिय न हो। यह किसका कथन है? न्यूटन का गति के विषय का प्रथम नियम। न्यूटन के गति विषय के प्रथम नियम, ऑप्शन ए। उनचालीस नंबर, किसी असंतुलित बल द्वारा किसी पिंड में उत्पन्न त्वरण बल के अनुक्रमपाती होती है, ऑप्शन बी। चालीस चालीस नंबर, न्यूटन के गति के तीसरे नियम के अनुसार क्रिया तथा प्रतिक्रिया से संबंध बल हमेशा भिन्न भिन्न वस्तुओं पर ही लगे होने चाहिए, ऑप्शन सी। इकतालीस, प्रत्येक क्रिया के बराबर व विपरीत दिशा में एक प्रतिक्रिया होती है, यह है न्यूटन का गति विषयक के तृतीय नियम, ऑप्शन सी। बयालीस, जल में तैरना न्यूटन की गति के किस नियम के कारण संभव है? तीसरा नियम, तृतीय नियम, ऑप्शन सी। तैतालीस, कोई पिंड तब तक विराम अवस्था में ही बना रहेगा जब तक उस पर कोई बाह्य बल कार्य नहीं करता है। यह कथन किसका है? न्यूटन का, ऑप्शन ए। चौवालीस, बल की परिभाषा आती है न्यूटन के प्रथम नियम से, गति के पहले नियम से, ऑप्शन ए। और गति के दूसरे नियम से बल का व्यंजन प्राप्त होता है, पहला परिभाषा। पैंतालीस, किसी पिंड के उस गुणधर्म को क्या कहते हैं जिससे वह सीधी रेखा में विराम या एक समान गति की स्थिति में किसी भी परिवर्तन का विरोध करती है? जड़त्व, ऑप्शन बी।
छियालीस, न्यूटन के पहले नियम को भी कहते हैं जड़त्व एक नियम, ऑप्शन बी। सैंतालीस, गाड़ी खींचता हुआ घोड़ा किस बल के कारण आगे बढ़ता है? तो पृथ्वी द्वारा घोड़े के पैरों पर आरोपित बल से, ऑप्शन डॉग। पृथ्वी द्वारा घोड़े के पैरों पर आरोपित बल से। अड़तालीस, चलती हुई बस जब अचानक ब्रेक लगाती है तो उसमें बैठे हुए यात्री आगे की दिशा में गिरते हैं, इसके किसके द्वारा समझाया जा सकता है? तो न्यूटन के गति का पहला नियम, ऑप्शन बी। उनचास, रॉकेट किस सिद्धांत पर कार्य करता है? न्यूटन के तीसरा नियम, तृतीय नियम, ऑप्शन ए। पचास, अश्व यदि एकाएक चलना प्रारंभ कर दे तो अश्वारोही के गिरने के आशंका का कारण है विश्राम जड़त्व, ऑप्शन सी। इक्यावन नंबर, क्रिकेट का खिलाड़ी तेजी से आती हुई बॉल को क्यों अपने हाथ को पीछे खींचकर पकड़ता है? हो सकता है कि उसे कम बल लगने की आवश्यकता हो। इक्यावन का हो जाएगा आपका बॉल विश्राम की स्थिति में आ सकती है, ऑप्शन ए, बॉल विश्राम की आवश्यकता में आ सकती है। बावन नंबर, बल का गुणनफल है द्रव्यमान गुणे वेग, द्रव्यमान गुणे त्वरण, सॉरी बी होगा, बल का गुणनफल है द्रव्यमान गुणे त्वरण, ऑप्शन बी। तिरपन, जब कोई व्यक्ति चंद्रमा पर उतरता है तो उसके शरीर में उपस्थिति भार घट जाता है तथा मात्रा अपवर्तित रहती है, ऑप्शन बी। चौवन, यदि हम भूमध्य रेखा से ध्रुव की ओर जाते हैं तो जी का मान ध्रुव की ओर बढ़ेगा। जी का मान सबसे अधिक होता है ध्रुव पे, भूमध्य रेखा पर न्यूनतम होता है, केंद्र पर जीरो। ध्रुव पे अधिक, भूमध्य रेखा या विषुवत रेखा पर न्यूनतम और केंद्र पर जीरो। पचपन, शरीर का वजन ध्रुव पर अधिकतम होता है, ऑप्शन बी। छप्पन, एक अंतरिक्ष यात्री पृथ्वी तल की तुलना में चंद्र तल पर अधिक ऊंची छलांग लगा सकता है क्योंकि, पहले आप देखकर मान लगा लीजिए उसके बाद हम बोलेंगे।
क्योंकि चंद्र तल पर गुरुत्वाकर्षण बल पृथ्वी तल की तुलना में अल्पत्य होता है। Option C. बीस केजी के वजन को जमीन के ऊपर एक किलोमीटर की ऊंचाई पर पकड़े रखने के लिए किया गया कार्य शून्य जूल होता है। Option dog. अंठावन, एक व्यक्ति एक दीवार को धक्का देता है पर उसे विस्थापित करने में असफल रहता है तो वह करता है, विस्थापित नहीं हो रहा तो कोई भी कार्य नहीं कर रहा। Option A. उनसठ, पहाड़ी पर चढ़ता एक व्यक्ति आगे की ओर झुक जाता है क्योंकि स्थिति बढ़ाने के लिए, स्थितित्व बढ़ाने के लिए, स्थायित्व बढ़ाने के लिए। Option dog. साठ, पीसा की ऐतिहासिक मीनार तिरछी होते हुए भी नहीं गिरती है क्योंकि इसके गुरुत्व केंद्र से जाने वाली ऊर्ध्वाधर रेखा आधार से होकर जाती है। Option A. इकसठ, जाड़े की रातों में अत्यधिक ठंड पड़ने पर पानी की पाइप फट जाती है क्योंकि जमने के बाद पानी का आयतन बढ़ जाता है। Option C. बासठ, पानी से भरी डाट लगी बोतल जमने पर टूट जाएगी क्योंकि जमने पर जल का आयतन बढ़ जाता है। Option C. तिरसठ तिरसठ नंबर, जल के आयतन में क्या परिवर्तन होगा यदि तापमान नौ डिग्री सेल्सियस से गिरा गिरकर तीन डिग्री सेल्सियस कर दिया जाए? जल के आयतन में क्या परिवर्तन होगा यदि तापमान नौ डिग्री सेल्सियस से गिराकर तीन डिग्री सेल्सियस कर दिया जाए? तो पहले आयतन घटेगा उसके बाद बढ़ेगा। आयतन पहले घटेगा बाद में बढ़ेगा। ऑप्शन सी, क्योंकि चार डिग्री सेल्सियस पे पानी का घनत्व अधिक होता है और आयतन कम होता है, क्योंकि घनत्व का व्युत्पन्न व्युत्पन्नानुपाती होता है आयतन। चौंसठ नंबर, एक झील में तैरने वाली इस्पात की नाव के लिए नाव द्वारा विस्थापित पानी का भार कितना होता है? कि नाव के उस भाग के बराबर जो झील के पानी की सतह के नीचे है। Option C. पैंसठ, किसी कालीन की सफाई के लिए यदि उसे छड़ी से पीटा जाए तो उसमें कौन सा नियम लागू होता है? गति का पहला नियम। Option A. छाछठ, सड़क पर चलने की अपेक्षा बर्फ पर चलना कठिन है क्योंकि बर्फ में सड़क की अपेक्षा घर्षण कम होती है। जहां घर्षण कम होगा वहां चलने में कठिनाई होगी। Option dog. बर्फ में सड़क की अपेक्षा घर्षण कम होती है। सड़सठ नंबर, रोटी रोड़ी युक्त रोड़ी युक्त सड़क की तुलना में बर्फ पर चलना कठिन होता है क्योंकि क्योंकि पैर तथा बर्फ के मध्य घर्षण बल रोड़ी एवं पैर के मध्य घर्षण बल की तुलना में कम होता है। Option B. अड़सठ नंबर, लकड़ी के सिलेंडरकार पात्र को खींचने की जगह लुढ़काना आसान होता है क्योंकि लुढ़कन अवस्था में घर्षण बल फिसलन अवस्था के घर्षण बल की तुलना में बहुत कम होता है, इसलिए ऑप्शन बी। उनहत्तर, एक नदी में चलता हुआ जहाज समुद्र में आता है तब जहाज का स्तर थोड़ा ऊपर आ जाएगा। Option B. सत्तर नंबर, लोहे की कील पारे में क्यों तैरती है जबकि यह पानी में डूब जाती है? लोहे का घनत्व पानी से अधिक है तथा पारे से कम। ऑप्शन सी, लोहे का घनत्व पानी से अधिक है तथा पारे से कम। इकहत्तर, जब एक ठोस पिंड को पानी में डुबाया जाता है तो उसके भार में ह्रास होता है। यह ह्रास कितना होता है? विस्थापित पानी के भार के बराबर। Option A. बहत्तर, बर्फ पानी में तैरती है परंतु अल्कोहल में डूब जाती है क्योंकि बर्फ पानी में तैरती है परंतु अल्कोहल में डूब जाती है क्यों? तो बर्फ पानी से हल्की होती है तथा अल्कोहल से भारी होता है। Option dog. Steel की गोली पारे में तैरती है क्योंकि पारे का घनत्व स्टील की अपेक्षा अधिक होता है। पारे का घनत्व स्टील की अपेक्षा अधिक होता है। जब कोई नाव नदी से समुद्र में प्रवेश करती है तो थोड़ी ऊपर की ओर उठ जाती है। Option A. पचहत्तर, किस तापमान पर जल का घनत्व अधिकतम होता है? चार डिग्री सेल्सियस पे। Option dog. छिहत्तर, वस्तु की मात्रा बदलने पर अपवर्तित रहेगा। वस्तु की मात्रा बदलने पर अपवर्तित रहेगा घनत्व। Option dog. सतहत्तर, तैराक को नदी के मुकाबले में समुद्री पानी में तैरना आसान क्यों लगता है? तैराक को नदी के मुकाबले समुद्री पानी में तैरना आसान क्यों लगता है? समुद्री पानी का घनत्व साधारण पानी से घनत्व से ज़्यादा होता है। Option C.
अठहत्तर, बादल किस कारण में से वायुमंडल में तैरते हैं? निम्न घनत्व, ऑप्शन बी। उनासी, समुद्र में प्लवन करते आइसबर्ग का कितना भाग समुद्र की सतह से ऊपर रहता है? एक बटे नौ। कितना भाग ऊपर रहता है यह कह रहा है तो एक बटे नौ, ऑप्शन ए। अस्सी, बांध के नीचे की दीवार मोटी बनाई जाती है क्योंकि गहराई बढ़ने के साथ द्रव्य का दाब बढ़ता है, ऑप्शन ए, ऑप्शन ए। इक्यासी, बर्फ पर स्केटिंग करना प्रदर्शित करता है कि दाब बढ़ाने पर बर्फ का गलनांक घट जाता है, ऑप्शन बी। बयासी, चौराहे पर पानी के फुहारे में गेंद नाचती रहती है क्योंकि पानी का वेग अधिक होने से दाब अधिक दाब घट जाता है। सॉरी, पानी का वेग अधिक होने से दाब घट जाता है। चौराहे पर पानी के फुहारे में गेंद नाचती रहती है क्योंकि पानी का वेग अधिक होने से दाब घट जाता है, ऑप्शन ए। तिरासी, भारी हिमखंड भारी हिमखंड शीर्ष की अपेक्षा निचले तल से पिघलता है क्योंकि निचले तल का दाब अधिक होने के कारण गलनांक घट जाती है, ऑप्शन बी। निचले तल का दाब अधिक होने के कारण गलनांक घट जाती है। चौरासी, दलदल में फंसे व्यक्ति को लेट जाने की सलाह दी जाती है क्योंकि क्षेत्रफल अधिक होने से दाब कम हो जाता है, ऑप्शन ए। पचासी, बर्फ के दो टुकड़ों को आपस में दबाने पर टुकड़े आपस में चिपक जाते हैं, दाब अधिक होने से बर्फ का गलनांक घट जाता है, ऑप्शन ए। छियासी, प्रायः तेज आंधी आने पर फूस या टीन की हल्की छत उड़ जाती है क्योंकि ऑप्शन सी, छत के ऊपर बहने वाली ऊंचे वेग की वायु छत सतह पर दाब उत्पन्न कर देती है तथा छत नीचे दाब समान रहता है, ऑप्शन सी। सतासी, रेल की पटरी के नीचे लकड़ी या कंक्रीट की चौड़ी पट्टियां लगाई जाती है जिस जिससे कि ऑप्शन डॉग रेलगाड़ी द्वारा लगाया गया दाब कम हो जाए, रेलगाड़ी द्वारा लगाया गया दाब कम हो जाए। अठासी, पहाड़ों पर कभी कभी व्यक्ति के नाक व मुंह से खून निकलने लगता है क्योंकि ऊंचाई बढ़ने के ऊंचाई बढ़, बढ़ने के साथ वायुमंडलीय दाब घटता है, ऑप्शन डी। अठासी के डॉग। नवासी, हवाई जहाज में फाउंटेन पेन से स्याही बाहर निकल आती है क्योंकि ऊंचाई बढ़ने से वायु दाब में कमी आती है, ऑप्शन ए। नब्बे, पृथ्वी यदि पृथ्वी का द्रव्यमान वहीं रहे और त्रिज्या एक परसेंट कम हो जाए तब पृथ्वी के तल पर जी का मान दो परसेंट बढ़ जाएगा, ऑप्शन बी। इक्यानवे, ऊंचाई की जगहों पर पानी सौ डिग्री सेल्सियस के नीचे के तापमान पर क्यों उबलता है?
क्योंकि वायुमंडलीय दाब कम हो जाता है अतः उबलने का बिंदु नीचे आ जाता है। Option A. Option जो है इसका लंबा लंबा है, इसलिए आपको ज़्यादा समय दे रहे हैं। बानवे, साबुन के बुलबुले के अंदर का दाब वायुमंडलीय दाब से अधिक होता है। Option A. तिरानवे, हम दलदली सड़कों पर क्यों फिसलते हैं? घर्षण कमी से। Option C. चौरानवे, जब बैरोमीटर का पारा अचानक गिर जाता है तो यह किस बात का द्योतक है? आंधी या झंझावात की संभावना। Option C. पंचानवे, हाइड्रोजन से भरा हुआ पॉलीथीन का एक गुब्बारा पृथ्वी के तल से छोड़ा जाता है वायुमंडल की ऊंचाई पर जाने से। ऑप्शन देख लीजिए आपने। गुब्बारे के अमाप में वृद्धि होगी। ऑप्शन सी, गुब्बारे की अमाप में वृद्धि होगी। छियानवे, समतल की अपेक्षा पर्वतों पर सांस लेना क्यों कठिन होता है? पर्वतीय वायु अशुद्ध होती है, इसलिए हम लोग नहीं ले पाते हैं। छियानवे सॉरी छियानवे का ए। समतल की अपेक्षा पर्वतों पर सांस लेना क्यों कठिन होता है? ऊंचाई बढ़ने पर वायु दाब घट जाता है और ऑक्सीजन की आवश्यकता बढ़ जाती है। ऊंचाई बढ़ने पर वायु दाब घट जाता है और हम लोग का ऑक्सीजन का जो है आवश्यकता बढ़ जाता है, इसीलिए सांस लेने में ऊंचाई पर कठिन होता है। Option A. अगला क्वेश्चन संतानवे, जब फोर्टीन वायु दाब मापी किसी ऊंचे पर्वत पर ले जाया जाता है तो नलिका में पारा गिर जाता है क्योंकि वहां पर वायुमंडलीय दाब निम्न होता है। Option C. अंठानवे, उड़ान से पहले हवाई जहाज दौड़ मार्ग पर दौड़ाया जाता है। उड़ान से पहले हवाई जहाज को दौड़ मार्ग पर दौड़ाया जाता है कार्यकारी वायु दाब बढ़ाने के लिए। Option B. निन्यानवे, हाइड्रोजन से भरा रबड़ का गुब्बारा वायु में ऊपर जाकर फट जाता है क्योंकि क्यों बढ़ जाता है? वायु दाब घट जाता है, इसीलिए। डॉग निन्यानवे का डॉग। सौ, प्रेशर कुकर में खाना कम समय में पकता है क्योंकि अधिक दाब के कारण उबलते पानी का ताप बढ़ जाता है। Option C. एक सौ एक, सूर्य पर ऊर्जा का निर्माण होता है नाभिकीय संलयन द्वारा। Option B. सूर्य की ऊर्जा उत्पन्न होती है नाभिकीय संलयन द्वारा। Option B. एक सौ तीन, डायनेमो परिवर्तन करता है। डायनेमो यांत्रिक ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में। Option C. एक सौ चार, प्रकाश वोल्टीय सेल के प्रयोग से सौर ऊर्जा का रूपांतरण करने में निम्न में से किसका उत्पादन होता है?
प्रकाशीय ऊर्जा का, ऑप्शन ए। एक सौ पाँच, जब हम रबड़ के गद्दे वाले सीट पर बैठते हैं या गद्दे पर लेटते हैं तो उसका आकार परिवर्तित हो जाता है, ऐसे पदार्थ में पाया जाता है स्थितिज ऊर्जा, ऑप्शन बी। एक सौ छह, निम्नलिखित में से किसमें गतिज ऊर्जा नहीं है? खींचा हुआ धनुष में, ऑप्शन डी। एक सौ सात, जब एक चल वस्तु की गति दुगनी हो जाती है तो उसकी गतिज ऊर्जा चौगुनी हो जाएगी, ऑप्शन बी। एक सौ आठ, सीढ़ी पर चढ़ने में अधिक ऊर्जा खर्च होती है क्योंकि सीढ़ी पर चढ़ने में अधिक ऊर्जा खर्च होती है क्योंकि व्यक्ति के गुरुत्व के व्यक्ति गुरुत्व के विरुद्ध कार्य करता है, ऑप्शन बी। व्यक्ति गुरुत्व के विरुद्ध कार्य करता है, इसलिए सीढ़ी पर चढ़ने में अधिक ऊर्जा खर्च होती है। एक सौ नौ, निम्नलिखित में से कौन सा नियम इस कथन को वैध ठहराता है कि द्रव्य का न तो सृजन किया जा सकता है और न ही विनाश? ऊर्जा संरक्षण का नियम, ऑप्शन ए। एक सौ दस, स्वचालित वाहनों में द्रव्य चालित ब्रेकों का इस्तेमाल वस्तुतः किस नियम का सीधा अनुप्रयोग है? पास्कल नियम का, पास्कल का नियम, ऑप्शन ए। ग्यारह, रेल की पटरियां अपने वक्रों पर किस कारण से बैक की गई होती है? तो रेलगाड़ी के भार के क्षैतिज घटक से आवश्यक अभिकेंद्रीय बल प्राप्त किया जा सकता है, इसीलिए रेलगाड़ी के भार के क्षैतिज घटक से आवश्यक अभिकेंद्रीय बल प्राप्त किया जा सकता है, इसलिए ऑप्शन सी। एक सौ बारह, साइकिल चलाने वाला मोड़ लेते समय क्यों झुकता है? साइकिल चलाने वाला मोड़ लेते समय क्यों झुकता है? तो वह झुकता है ताकि गुरुत्व केंद्र आधार के अंदर बना रहे, वह उसे गिरने से बचाएगा, ऑप्शन बी। एक सौ तेरह, कोई साइकिल सवार किसी मोड़ में घूमता है तो वह अंदर की ओर झुकता है, ऑप्शन बी। चौदह, जब दूध को प्रबल ढंग से माथा जाता है तो उसमें से क्रीम किस कारण से अलग हो जाता है? अपकेंद्रीय बल, ऑप्शन ए। एक सौ पंद्रह, जब पानी की बाल्टी काफी तेजी से ऊर्ध्वाधर वृत्त में घुमाई जाती है तब पानी बाल्टी से उसकी उच्चतम स्थिति से भी नहीं गिरती है, क्योंकि ऑप्शन ए अपकेंद्र बल पानी की वजन से अधिक होता है, अपकेंद्र बल पानी के वजन से अधिक होता है, ऑप्शन ए। एक सौ सोलह, वॉशिंग मशीन का कार्य सिद्धांत है अपकेंद्रण, ऑप्शन सी।
एक सौ सत्रह, चंद्रमा पर वायुमंडलीय नहीं होने का क्या कारण है? इस पर गैस अणुओं का पलायन वेग उनके वर्ग मध्य मूल वेग से कम होता है। Option dog. एक सौ अठारह, जेट इंजन किसके संरक्षण के सिद्धांत पर कार्य करता है? रैखिक संवेग संरक्षण के। Option C. एक सौ उन्नीस, पृथ्वी तल से किस न्यूनतम वेग से प्रक्षेपित किए जाने पर कोई रॉकेट पृथ्वी के गुरुत्वाकर्षण को पार करके अंतरिक्ष में चल जाएगा? तो ग्यारह पॉइंट दो किलोमीटर पर सेकेंड, क्योंकि पृथ्वी का गुरुत्वाकर्षण बल होता है ग्यारह पॉइंट दो किलोमीटर पर सेकेंड। एक सौ बीस, भू स्थिर उपग्रह का आवर्तकाल होता है चौबीस घंटा। Option C. एक सौ इक्कीस, यदि किसी पिंड को पृथ्वी से ग्यारह पॉइंट दो किलोमीटर प्रति सेकंड के वेग से फेंका जाए तो पिंड पृथ्वी पर कभी नहीं लौटेगा। Option A. एक सौ बाईस, जब एक पत्थर को चांद की सतह से पृथ्वी पर लाया जाता है तो चांद की सतह से पृथ्वी पर लाया जाता है तो इसका भार बदल जाएगा परंतु द्रव्यमान नहीं। Option B. एक सौ तेईस, किसी लिफ्ट में बैठे हुए व्यक्ति को अपना भार कब अधिक मालूम पड़ता है? कब अधिक मालूम पड़ता है? तो जब लिफ्ट त्वरित गति से नीचे आ रही हो। ऑप्शन ए सॉरी अधिक होगा जब लिफ्ट त्वरित गति से ऊपर जा रही हो तब अधिक होगा और नीचे आएगी तो कम प्रतीत होता है। Option B. किसी लिफ्ट में बैठे हुए व्यक्ति को अपना भार कब अधिक मालूम पड़ता है? तो जब लिफ्ट त्वरित गति से ऊपर जा रही है तब। एक सौ चौबीस, पृथ्वी के परितः घूमने वाले कृत्रिम उपग्रह से बाहर गिराई गई गेंद पृथ्वी के परितः उपग्रह के समान आवर्तकाल के साथ उसी कक्ष में घूमती रहेगी। पृथ्वी के परितः घुमाने वाले कृत्रिम उपग्रह से बाहर गिराई गई गेंद क्या होगी? तो पृथ्वी के परितः उपग्रह के समान आवर्तकाल के साथ उसी क, ही उसी की कक्ष में घूमती रहेगी। एक सौ पच्चीस, एक लिफ्ट में किसी व्यक्ति का प्रत्यक्ष भार वास्तविक भार से कम होता है जब लिफ्ट जा रही है त्वरण के साथ नीचे। Option B. एक सौ छब्बीस, किसी तुलनाकारी उपग्रह की पृथ्वी की सतह से ऊंचाई लगभग कितनी होती है? छत्तीस हजार किलोमीटर। Option A. एक सौ सत्ताईस, टेनिस की गेंद मैदान की अपेक्षा किसी पहाड़ी पर अधिक ऊंची उछलती है क्योंकि टेनिस की गेंद मैदान की अपेक्षा किसी पहाड़ी पर अधिक ऊंची उछलती है क्योंकि पर्वतों पर पृथ्वी का गुरुत्वीय त्वरण कम हो जाता है। Option C. एक सौ अट्ठाईस, यदि पृथ्वी का गुरुत्वाकर्षण बल अचानक लुप्त हो जाता है तो निम्नलिखित में से कौन सा परिणाम सही होगा? वस्तु का भार शून्य हो जाएगा परंतु द्रव्यमान वहीं रहेगा, ऑप्शन ए। एक सौ उनतीस, पृथ्वी के गुरुत्वाकर्षण का कितना भाग चंद्रमा के गुरुत्वाकर्षण के सबसे नजदीक है? तो एक बटे छः, ऑप्शन सी। एक सौ तीस, लोलक की आवर्तकाल लोलक की आवर्तकाल लंबाई पर निर्भर करता है, ऑप्शन बी। लोलक एक सौ इकतीस, लोलक घड़ियां गर्मी में क्यों सुस्त हो जाती हैं? लोलक घड़ियां गर्मी में क्यों सुस्त हो जाती है? तो लोलक की लंबाई बढ़ जाती है जिसके जिससे इकाई दोलन में लगा हुआ समय बढ़ जाता है, ऑप्शन सी।